नमस्कार, आप देख रहे हैं News Nation Sports और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। Asia Cup 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला खेला जाना है 10 सितंबर यानी कि रविवार को, लेकिन कोलंबो का मौसम देखकर लगता है कि शायद ये मुकाबला नहीं हो पाएगा क्योंकि बारिश लगातार कोलंबो में आ रही है और 10 तारीख को भी बारिश की आशंका जताई जा रही है। लेकिन अब इंडिया और पाकिस्तान क्रिकेट फैंस के लिए एक गुड न्यूज आ रही है क्योंकि भारत और पाकिस्तान वाले मैच के लिए अब एक Reserve Day रख दिया गया है। जी हां, पहले ऐसी खबरें आ रही थी कि सिर्फ 17 सितंबर यानी कि फाइनल वाले दिन के लिए Reserve Day रखा गया है। ACC ने हालांकि इससे पहले यह भी कहा था कि फाइनल के लिए भी Reserve Day नहीं है, लेकिन उसके बाद खबरें आई कि फाइनल के लिए तो Reserve Day है ही। लेकिन अब ESPN Cricinfo की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत और पाकिस्तान का जो मैच 10 सितंबर को खेला जाना है उसके लिए भी Reserve Day तय कर दिया गया है। यानी कि बारिश की वजह से अगर 10 तारीख को इंडिया और पाकिस्तान का मैच नहीं हो पाता है तो उसे 11 सितंबर यानी कि सोमवार को भी खेला जा सकता है। अब अगर मैच शुरू हो जाता है ऐसी स्थिति में जिस जगह पर मैच रुकेगा बारिश की वजह से और उस दिन उस जगह के बाद से मैच नहीं हो पाएगा तो उसी ओवर से उसी गेंद से एक बार फिर से 11 तारीख को जो है मैच शुरू किया जा सकता है। हालांकि ओवर्स के साथ अगर कटौती होती है तो फिर उसी दिन मैच को पूरा करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन अगर 10 तारीख को बारिश ज्यादा आ जाती है और मैच नहीं हो पाता है तो ऐसे में यह मुकाबला 11 सितंबर यानी कि सोमवार को उसी मैदान पर वहीं से कंटिन्यू किया जाएगा जहां पर 10 तारीख को यह मुकाबला रोका जाएगा। तो ये गुड न्यूज है क्योंकि अब 10 नहीं बल्कि 2 दिन मिलेंगे, 10 और 11 दोनों दिन भारत और पाकिस्तान का मैच आपको देखने को मिल सकता है और उम्मीद करेंगे कि पूरे 50 ओवर का गेम हमें देखने को मिले। लेकिन इसमें टीम इंडिया के लिए एक संकट वाली बात है जिसके बारे में शायद बहुत कम लोग बात करेंगे। अब टीम इंडिया को 10 को खेलना था पाकिस्तान के खिलाफ और 12 को खेलना है श्रीलंका के खिलाफ। उसके बीच में अगर 11 तारीख को एक बार फिर से टीम को पाकिस्तान के खिलाफ ही मुकाबला खेलना पड़ता है, या यूं कहें कि 10 तारीख वाला मुकाबला पूरा नहीं होता तो टीम इंडिया 11 सितंबर को भी खेलेगी और फिर 12 सितंबर को भी श्रीलंका के खिलाफ टीम इंडिया को मुकाबला खेलना पड़ेगा। यानी कि टीम इंडिया को लगातार 3 दिन मैदान पर उतरना पड़ सकता है। ये 50 ओवर फॉर्मेट है, यहां पर फिटनेस की बात की जाती है, यहां पर वर्कलोड मैनेजमेंट की बात की जाती है। तो ऐसे में क्या लगातार अगर 3 दिन मुकाबला होता है तो टीम इंडिया के लिए ये एक संकट पैदा करने वाली स्थिति हो सकती है। आपको बता दें कि फाइनल के अलावा सिर्फ भारत और पाकिस्तान के बीच जो 10 सितंबर को मैच खेला जाना है उसी के लिए ही Reserve Day रखा गया है। बाकी सुपर 4 के किसी भी मैच के लिए Reserve Day नहीं है, यानी कि 10 और 17 सितंबर के लिए Reserve Day तय किया जा चुका है। अब आप ये तय कीजिए कि ये टीम इंडिया के लिए गुड न्यूज है या फिर बैड न्यूज। कमेंट सेक्शन में आपकी राय जरूर दीजिए। अगर आपने अभी तक News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि खेल जगत से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए News Nation Sports.